हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Rita's Tadka में। और आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी चटनी जिसे आप सर्व कर सकते हैं किसी भी south indian डिश के साथ, जैसे डोसा, इडली, वड़ा, या इस चटनी को आप सर्व कीजिए किसी भी सैंडविच के साथ। सैंडविच के साथ भी ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये चटनी बहुत पसंद आएगी। बहुत ही ईजी रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी चटनी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पैन गरम करने के लिए रख दिया है और इसमें हम डालेंगे चने की दाल। तो यहाँ पे ये मैंने हाफ कप दाल ली है, इसको हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो gas low to medium flame पे रखेंगे और लगातार चलाते हुए हम इसे रोस्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाना चाहिए, तब तक हमें इसे रोस्ट करना है। तो ये देखिए यहाँ पे दाल का जो कलर है वो चेंज हो गया है, ब्राउन सा हो गया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ये देखिए, बस इतना ही रोस्ट करना है। अब यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ट्रांसफ़र करेंगे। तो इसे हम इस बाउल में डाल देंगे और अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। इस दाल को हमें थोड़ी देर के लिए भिगोना है, कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसे सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए रखूँगी, जिससे कि दाल अच्छे से भीग जाए, मतलब फूल जाए। तो इसे साइड में रख देंगे। और अब हमें चाहिए सूखा नारियल। तो इसका जो ऊपर का ये छिलका है इसे हमें निकालना है। तो पीलर की हेल्प से हम इसे इस तरीके से इस छिलके को निकाल देंगे। आप चाहें तो चाकू से भी निकाल सकते हैं या आप इसे उल्टा करके कद्दूकस भी कर सकते हैं, उससे भी इसका छिलका निकल जाएगा। तो ये देखिए इसका छिलका हमने निकाल लिया है और अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। तो जितनी हमने चने की दाल ली है उतना ही हमें कद्दूकस किया हुआ ये सूखा नारियल लेना है। तो हाफ कप चने की दाल ली थी और हाफ कप के करीब ही हम इसे कद्दूकस करके रेडी कर लेंगे। और दूसरी साइड यहाँ पे दाल को भीगे हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं दाल हल्की सी फूल चुकी है। अब हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे जार में, साथ ही में जो पानी है वो भी हम इसमें डाल देंगे। और अब इसमें हम डालेंगे कद्दूकस किया हुआ ये सूखा नारियल डाल देंगे। तो ये हाफ कप है। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे सॉल्टेड वाली जो पीनट आती है वो हम इसमें डालेंगे। ये हाफ कप से थोड़ी सी कम है, ये हम इसमें डाल देंगे। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च और अदरक। तो यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्च ली है, एक टुकड़ा अदरक का ले लिया है, ये डाल देंगे। तो हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको तीखापन ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें हरी मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच चीनी, साथ ही में डाल देंगे नमक। तो ध्यान रखें नमक मूंगफली में भी है तो नमक इसमें थोड़ा सा कम ही डालें। और लास्ट में हम इसमें डाल देंगे ये इमली का पानी। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच इमली ली थी जिसको मैंने पंद्रह मिनट के लिए पानी में भिगो दिया था, ये हम इसमें डाल देंगे। बस इस इमली में गुठली नहीं होनी चाहिए, अगर गुठली हो तो आप उस गुठली को निकाल लें।
और अब इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, अभी बिना पानी डाले, ज़रूरत लगेगी तो बहुत ही थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और एकदम इसका फाइन पेस्ट बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके का हमें इसका पेस्ट बना के रेडी करना है। तो शुरू में पानी इसमें थोड़ा सा कम ही डालें क्योंकि दाल वाला पानी भी हमने इसमें डाला था, साथ ही में इमली वाला पानी भी हमने इसमें डाला था, क्योंकि अगर आप शुरू में ही ज़्यादा पानी डाल देंगे तो इसका पेस्ट बनाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, इसलिए शुरू में थोड़ा सा कम पानी डाल के इसका एकदम फाइन पेस्ट बनाएं। अब इसमें हम लास्ट में डाल देंगे एक बड़ा चम्मच फ्रेश दही, एकदम फ्रेश होनी चाहिए दही, खट्टी वाली ज़्यादा यहीं यूज़ करनी है। इस दही को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से हम इसे एक बार अच्छे से पीस लेंगे। तो दही डालने के बाद भी हमने इसे अच्छे से पीस लिया है और ये देखिए एकदम बढ़िया ये चटनी बनके रेडी हुई है। अभी थोड़ी सी ये थिक है, अभी हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे बाउल में। और अब यहाँ पे आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं जितनी भी आपको पतली चटनी चाहिए, लेकिन मुझे ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। तो जार में थोड़ा सा पेस्ट रह गया है, मैं इसमें थोड़ा सा ही पानी डालूंगी और इसमें एक बार इस तरीके से इसका ढक्कन बंद करके घुमा देंगे और ये पानी हम इस चटनी में डाल देंगे। तो जितनी आपको पतली चटनी रखनी है उतना पानी आप इसमें डालें। तो ये पानी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पानी को इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये देखिए चटनी की जो कंसिस्टेंसी है एकदम बढ़िया है। अब इस चटनी के अंदर हम लगाएंगे तड़का। तो तड़के के लिए तड़के पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और ऑयल को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। और जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच राई और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे साबुत लाल मिर्च। तो यहाँ पे मैंने एक साबुत लाल मिर्च ली है जिसको छोटा-छोटा तोड़ के इसमें डालना है आपको इस तरीके से। और जैसे राई अच्छे से चटकने लगेगी हम इसमें डाल देंगे थोड़े से करी लीव्स। तो करी लीव्स जो हम इसमें डालेंगे वो भी तोड़ के डालेंगे। तो बस ये तड़का हमारा रेडी है, गैस को बंद कर देंगे और इसे चटनी में डालेंगे। तो बस इस तड़के को हम इस चटनी के अंदर डाल लेंगे और थोड़े से तड़के को बचा लेंगे बाद के लिए। तो अभी इस तड़के को हम इस चटनी के अंदर मिक्स कर देंगे अच्छे से। एक बार आप चेक कर लें इसमें नमक कम तो नहीं है, अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप इसमें नमक डाल सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी चटनी लगती है खाने में, प्लीज़ आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये लीजिए मैंने इस चटनी को सर्व कर लिया है और जो थोड़ा सा तड़का बचा था वो मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। तो आप देख सकते हैं कितनी यम्मी चटनी लग रही है। तो एक बार आप इस चटनी को ज़रूर ट्राई कीजिए, मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।